इस देश में जो घटनाएँ हो रही है, उससे तो लगता है कि जो सावरकर बहुत पहले से कहते आए हैं, वो सही था और वही रास्ते पर हमें चलना चाहिए था, परंतु हमने किया नहीं। एक समस्या जो अनावश्यक उत्पन्न हुआ, उस समस्या के कारण आज धीरे धीरे बढ़ते जा रही है समस्या हमारे देश की। और वो है कि उन्नीस में जब Indian Independence Act British Parliament के सामने लाई गई और इसके लाने की आवश्यकता इस ये थी कि इंडिया तो एक ज्योग्राफी में एक पहचान की जगह थी, बट पाकिस्तान कुछ नई बात थी और इसीलिए उसके लिए एक कानून बनने की आवश्यकता थी, ये अंग्रेज़ों ने सोचा। तो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट में ये फैसला हुआ कि पाकिस्तान बनेगी और वो हिंदुस्तान की बंटवारा से बन बनेगी। उस समय बहस में ये सवाल आया कि ये क्यों, तो वहाँ के जो सरकार के प्रतिनिधि हैं उन्होंने भाषण में स्पष्ट कहा कि हम चाहते हैं कि एक मुसलमान शासित देश बने और एक हिंदू शासित देश बने। इसी पर अंबेडकर ने कहा था कि हमारे देश में जो मुसलमान है वो पाकिस्तान जानी चाहिए, वहाँ जो हिंदू है वो उसको उनको यहाँ आना चाहिए। लेकिन कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने ये तय किया कि जो मुसलमान हिंदुस्तान से जाने नहीं चाहते उनको रहने के लिए अधिकार है। और बाद में महात्मा गांधी ने भी कहा कि ये जो बंटवारा हुई है उसको अब मैं प्रयास करूंगा कि ये विफल हो जाएं और हम दोबारा एक हो जाएं और फरवरी में फरवरी में मैं जाकर पाकिस्तान में बैठ जाऊंगा और वहाँ बातचीत करके दोनों को दोबारा एक करने के लिए प्रयास करूंगा। परंतु उसके पहले ही जनवरी तीस तारीख को उनकी निधन हो गई, उनकी हत्या हो गई और इसीलिए वो कर नहीं सके।
तो सवाल आज यही उठ रहा है इसके संदर्भ में, आज जो सी ए ए सी ए ए देख के बारे देख रहे हैं, एन आर सी और, और भी एन पी आर, ये सारे जो विषय उठाई जा रही हैं उसको विवाद बना रहे जा रहे, बनाया जा रहा है। वो उसका कारण एक ही है कि इस देश में हम जो पार्टीशन माने उसकी जो सही परिणाम थी कि जो शेष हिंदुस्तान थी उसको कम से कम हम एक हिंदुत्व के आधार पर बनाते तो आज ये समस्या होती नहीं। क्योंकि इस्लाम में भी बिल्कुल साफ लिखा है कि जहां मुसलमान मेजॉरिटी में हैं और सत्ता में बैठे हैं वहाँ किसी को बख्शो मत, बाकी सब काफिर हैं, चंद को छोड़ दें नीच काम करने के लिए, और बाकी जो हैं उनको कह दें सीधा कि धर्म परिवर्तन करके मुसलमान बन जाओ वरना तुम काफिर होते हुए तुम्हारे अंत कर देंगे। ये तो साफ लिखा है और उसको दारुल इस्लाम कहते हैं। आप जानते हैं कि सऊदी अरेबिया में आज एक भी मंदिर नहीं है, सत्यनारायण पूजा घर में नहीं कर सकते, दिवाली नहीं मना सकते। और जब मैं सऊदी अरेबियन नेताओं से पूछता हूँ ये क्यों, तो कहते हैं यही इस्लाम है, ये हमारी धर्म है, उसके अनुसार हम चल रहे हैं। और कोई भी हिंदुस्तान से जो वहाँ तो लगभग 20 लाख लोग काम नौकरी कर रहे हैं, उनके लिए इन्हीं घर के अंदर भी वो मना नहीं सकते सत्यनारायण पूजा, तो किस हालत में रहते हैं। एक को तो सात साल जेल जाना पड़ा क्योंकि उसने रामचंद्र जी का फोटो पॉकेट में रखा और और वो पता लग गया था। तो इसी प्रकार से इक्यावन मुसलमान मेजॉरिटी देश हैं, उसमें सब में इसी प्रकार से चल रही है। अभी थोड़ा यूएई में स्वामीनारायण मंदिर को बनाने के लिए उनको परमिशन दिया, परंतु उसमें भी अनेक अंकुश लगे हुए हैं। तो दारुल इस्लाम माने मुसलमान सत्ता में, और मुसलमान सत्ता में तो किसी और को बख्शना नहीं है वहाँ के देश के नागरिक के रूप में। फिर मोहम्मद ने यह भी कहा कि दारुल हरब है एक, जहाँ मुसलमान मेजॉरिटी में नहीं, सत्ता में नहीं है, वहाँ क्या करना चाहिए। यदि वहाँ की जो मेजॉरिटी है वो पिलपिला है, बटा हुआ है, एक नहीं हो सकते, तो सदा के लिए आंदोलन करते रहो, धीरे धीरे धर्म परिवर्तन करते हुए लव जिहाद करना वो भी करो, जो भी करना है, और धीरे धीरे संख्या बढ़ाते आप इस मेजॉरिटी बनने के लिए प्रयास करो। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सिरा और हदीस में मोहम्मद के कहने के अनुसार है।
और तीसरा उन्होंने कहा, दारुल अहद, जहाँ मेजॉरिटी संगठित है और वो कभी भी माइनॉरिटी को पीट सकती है, तो वहाँ सलाह क्या दिया उन्होंने, मोहम्मद ने? उन्होंने ये सलाह दी कि वहाँ सरेंडर कर जाओ, जो कहते हैं मान लो, बुर्का नहीं पहनने कहें कहें मत पहनो, और कहो कि वहाँ आप ज़ोर से यानी मस्जिद से नमाज के लिए आसान आसान नहीं हो सकता है, नहीं करो, सरेंडर करो। एक बार ऐसा हुआ कि एक मुल्ला ने कह दिया कि हमें प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलिया से निवेदन है कि ऑस्ट्रेलिया में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं होना चाहिए। तो तब प्राइम मिनिस्टर ने जवाब दिया कि आपको यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं पसंद है और आपको शरिया चाहिए तो दूसरा देश ढूंढ लो। और उसी के बाद उसी के बाद सारे मुसलमान संगठनों ने प्रस्ताव पास करके प्रधानमंत्री को भेजा कि ये मुल्ला पागल है, हम सबको यूनिफॉर्म सिविल कोड पसंद है। तो इस्लाम के सिद्धांत के अनुसार ही हमारे देश में इस प्रकार की हमारी एकता होनी चाहिए। हमारे देश की जो पहचान है वो तो वास्तव में हिंदू हिंदू पर हिंदुत्व पर आधारित है। यूनेस्को ने भी अभी 46 जो संस्कृतियां हैं उनकी उन्होंने विवरण दिए, उसमें 45 गायब हो गए। इटली यानी रोम चले गई, ग्रीस चले गई, इजिप्ट चले गई। उन्होंने कहा कि एक ही है जो संस्कृति अटूट है, वो है हिंदुस्तान की हिंदू संस्कृति। तो इसीलिए मैं आज ये पूछने चाहता हूँ कि 1947 में हमने सीधी बात कहनी चाहिए थी, इस देश में मुसलमान रहने चाहते हैं, रहने सकते हैं, परंतु आपका धर्म जो है वो मुस्लिम हो सकता है। हम तो सब मान हम तो मानते हैं कि सब धर्म से भगवान प्राप्त हो सकता है। कोई और धर्म में ये नहीं लिया, कोई और उपासना पद्धति में ये बात नहीं है कि हर उपासना पद्धति से आप भगवान प्राप्त कर सकते हो। क्रिश्चियनिटी में कहते हैं कि तुम क्राइस्ट पर विश्वास नहीं करते हो तो तुम डेविल, तुम्हारे दिल में, तुम्हारे शरीर में डेविल डेविल बसा हुआ है। इस्लाम में कहते हैं तुम काफिर हो और तुम्हारी हत्या का अंत करनी होगी।
सिर्फ हिंदू धर्म है, हिंदू, हिंदू की उपासना पद्धति विभिन्न जो है उसमें ही है कि सारे धर्मों से भगवान प्राप्त हो सकता है। हाँ, ये हम नहीं कहते हैं कि सब धर्मों से उसी स्पीड से प्राप्त हो सकता है। हम समझते हैं सबसे ज़्यादा हिंदू, हिंदू से ही हम जल्दी पहुंच सकते हैं। लेकिन ये होते हुए हमें उस समय स्पष्ट कर देना चाहिए कि हमारी अपनी विभिन्नता हो सकती है उपासना पद्धति में, परंतु संस्कृति में कोई फर्क नहीं होगी। और यही है, मैं, मैं देखता हूँ कि बाकी कारण नहीं है तो मुसलमान भी ये मान लेता है। इंडोनेशिया में मैंने देखा है, उनका एयरलाइन का नाम है गरुड़ा, यहाँ एयर इंडिया, और वहाँ अनेक संस्कृत नाम जगह जगह में। जकार्ता उनका जो राजधानी है, वहाँ मेन सेंटर में कृष्ण भगवान रथ में बैठ के प्रवचन कर रहे हैं और कृष्ण और अर्जुना सुन रहे हैं। ये मेन क्रॉसिंग में जो मेन सेंटर की जकार्ता के मेन सेंटर उसमें है, और वो बुरा नहीं मानते। एक बार मैं एक कॉन्फ्रेंस में गया था, मेरे बगल में जब मैं मिनिस्टर था तो मेरे बगल में बैठे थे इंडोनेशिया का फाइनेंस मिनिस्टर, और क्योंकि इंडोनेशिया आई, आई से है और इंडिया भी आई से है, तो बगल में बैठाते हैं, इसराइल भी इस तरफ था। तो मैंने इस इंडोनेशिया के मंत्री से पूछा कि मैंने सुना कि आपके देश में आपने एक नया नोट, करेंसी की नोट निकाली है बीस हज़ार रुपये की, रुपया की, उसको रुपया कहते हैं, और उसमें आपने गणेश का चित्र रखा है, तो आप तो मुस्लिम देश हो, अब ये गणेश का चित्र क्यों रखा है? तो उन्होंने कहा कि हम उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सेवन से हमारी करेंसी की वैल्यू घटते जा रही थी बहुत तेज़ी से, और हमने बहुत प्रयास किया, कुछ नहीं रोक सका, किसी ने विघ्न नहीं पैदा कर सके उस पर। तो फिर किसी एक हिंदू पंडित आया था बाली से, उसने हमसे कहा कि आप इस करेंसी की गिरावट को रोकने चाहते हैं तो एक नया नोट छपवाओ बीस हज़ार का रुपये, रुपया का, और उसमें गणेश का चित्र छाप दो तो ये रुक जाएगा। तो हमने कहा कि सब, सब कुछ हमने ट्राई किया, कुछ नहीं हुआ, तो ये भी ट्राई करके देखते हैं। और आज भी आप जो इंडोनेशिया में जाएंगे तो बीस हज़ार के नोट में गणेश की चित्र छपी हुई है। वो तो ओपनली कहते हैं हम तो मुसलमान हैं, हमारी जो मज़हब है वो तो मुसलमान इस्लाम है, परंतु हमारी संस्कृति हिंदू संस्कृति है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि हम तो ये नहीं कहते हैं कि सब अपने हिंदू धर्म को मानना चाहिए, हिंदू उपासना पद्धति को मानना चाहिए, परंतु संस्कृति तो एक ही हो, इस मिट्टी की संस्कृति। और आखिर में ये मुसलमान कुछ भी कहें, हमारे देश में उनका, हम, उनका पूर्वज कौन है, उसका एक ही रास्ता है टेस्ट करने के लिए, वो है डीएनए टेस्ट।
और जो जर्नल ऑफ जेनेटिक्स है यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज, उसने रिसर्च किया, उसने यही रिसर्च में पाया है कि सारे हिंदुस्तानियों का डीएनए एक ही है। कन्याकुमारी से कश्मीर और जामनगर से डिब्रूगढ़, सारे इंडियंस की जो डीएनए एक ही है। किसी का रंग जो अलग हो सकता है, धूप के निकट में है तो अगर थोड़ा काला होगा और बर्फ़ों के हिमालय में रहोगे तो उतना काला नहीं होगा। इस प्रकार से फ़र्क हो सकती है, परंतु जो डीएनए है वो जो जिस जो आपकी पैदावार के टाइम पर फैसला करती है आप किस प्रकार के व्यक्ति होंगे, वो एक ही है हम सब लोगों का। और ये मैसूर के यूनिवर्सिटी के भी जर्नल में यही आया है, ह्यूस्टन के यूनिवर्सिटी के जर्नल में यही आया।
Audio Jungle. Audio Jungle.